तो दोस्तों आपके घर में भी आया उध्या से आये हुए यह अक्षयत भगवान श्री राम के प्रशाद के सुरूप आपको मिले होंगे पर कई लोगों ने इसको संभाल लिया होगा और कई लोग नहीं संभाल पायोंगे कई लोगों ने पूजा पाट भी कर ली होगे और यह अक्षयत उनके पूजा स्थान में अभी भी ऐसे ही रखे होंगे पर यह सीच का ध्यान रखिए यह अक्षयत मात्र पीले रंग के चावल नहीं है यह आपके जीवन में पता नहीं कितनी परेशानियों को दूर कर सकते हैं और यह अक्षयत स्वयम में आपके जीवन में इस तरह से मालक्षमी को प्रकट करने वाले हैं कि जिस तरह से अमावस्या के वाद पूनिमा की चांदनी आपको जीवन में महसूस होती है तो इसी तरीके से आपको इस अक्षतों का क्या करना है यह अक्षत आप किस तरह से अपने जीवन में उपयोग करें आज मैं आपको यही जानकारी देने वाला हूँ क्योंकि यह अक्षत मात्र अक्षत पीले रंग के अक्षत नहीं है यह आपकी किस्मत को बदलने वाले अक् तो इसी तरीके से जो भी हमारे जीवन में चलता रहे जो कभी खत्म ना हो मालक्ष्मी है हमारे जीवन में सुक्समृद्धी जो है मालक्ष्मी है और मालक्ष्मी को वही पा सकता है जो विष्णुजी को प्रिय हो विष्णुजी को ध्याये विष्णुजी को पूजा करे क्य केले ही आप विश्णु जी को ही पूजन नहीं कर सकते हो तो दोनों को आपको एक साथ लेकर आना होगा ताकि दोनों के दोनों ही एक साथ आपके घर में और आपके जीवन में सुक्षान्ति के लिए विराजमान हो सबसे पहले देखें यह अक्षत जो है हल्दी लगे पीले चावल है यह अयोध्या में श्री राम जो मूर्ति है और इतना भव्या आयोजन हो रहा है उसकी प्राण प्रतिष्टा के समय पर आपके घर घर आके लोगों ने आपको दिये हैं आम अंतरन के तौर पर अब इन अक्षतों से आपने क्या करना है देखें दो-तिन उपाए हैं कि पहला ये काम करना है कि आप ये अक्षत लाल या पीले कपड़े में बांध कर अपने घर के वहाँ पर रखना है जहां पर रुप्या पैसा रखते हो यह नहीं कि आप अपने घर के प्रसाद में नहीं कभी नहीं आप या तो दिखिए राममुर्थी प्राण प्रतिष्था बार बार नहीं होती तो यी जीवन भर समालने वाले आपके सामने ये प्रसाद है ये आशिरवाद है इसको कैसे समाला जाया भेतтесь ये समझिये उपाए इनसे बहुत सारे हैं उपाए भी समझे क्यूंकि छोड़े से ही आपको मिले होंगे आपको प्रसाद तो प्रसाद ही होता है प्रसाद वो होता है जो आपके कंट से नीचे न उत Georgia펜 लोग भर फेट खाते हैं उसे प्रसाद नहीं कहते हैं प्रसाद तो वही होता है तो इसी तरीके से प्रसाद है जो कि आपके कंठ तक ही रहे इतने मात्र थोड़े से अक्षत हैं यही अक्षत बहुत है आपके लिए अब आपने क्या करना यह अक्षत लेने हैं और जिनकी करदी लेकर आने वाले हैं कई लोगों ने समझदार लोगों ने कर लिया है धंक से मैनेज कर लिया है अच्छे से रख लिये हैं पर यह सोचे कि आप बार-बार इनको खोल नहीं सकते हो तो तरीका क्या है कि आपके एक तरफ घर में वहां भी रखे रहें पर्मारेंट सब्सक्राइब को आप अक्षट को निकाल के किसी पौलिथिन में इस तरह से केरी पाउच में डाल के जिप-लॉक वाले में आप डालकर आप अपने गर के पूजा-स्थान में से हटा कर आप अपने वहां रखिए जहां पर आपका रुपया पैसा रखा होता है मालक्ष्मी का स्थान वहीं है जहां पर आपकी तिजोरी है जहां पर आप पैसा रुपया कुछ रखते हो वहीं पर ही रखिए वहां पर रख लिए आपने एक तरह से काम हो गया अब जो कुछ मात्रा में आपने थोड़े से अक्षत निकाले थे 8-10 अक्षत जो भी आपने बचाए हैं उन अक्षतों को आप अलग से ही रख लिजे किसी पात्र में किसी चांदी की डिब्या में किसी तरह से संभाल कर दो डिब्य ले लिए एक आपके पर्मनेंट पड़ी रहेगी अपने लौकर में रखेंगे और द किसी तरह से शादी ब्या की त्यारी चल रही है आपके घर में किसी की शादी नहीं हो रही है रिष्टा आ रहा है या रिष्टे के लिए आप जा रहे हो डिब्या अपने पास रख लिजे अपना काम कीजिए कहीं इंटर्वियू में जा रहे हो कहीं पर जॉब के लिए है डिबिया अपने पास रख लीजिए, कहीं कोटकचेरी के जंजट में जा रहे हो, कहीं पर कोई ऐसा मैटर है, जो कि आपकी बिजनस की डिलिंग से है, डिबिया अपने पास रख जाईए बातचित करिए, पर इस चीज का ध्यान रखिएगा कि डिबिया में प्रसाद है, जहां पर आपको लगता है कि इसकी जो मर्यादा है अक्षतों की मर्यादा है जो गरिमा है वो भंग नहीं होगी वहां पर आप ले जा सकते हो और कहीं गलत जगार लेकर नहीं जाने हैं क्योंकि आपके बार-बार काम आने वाले अक्षत हैं आपके साथ स्वयम प्रभू श्री राम का अशिरवाद हैं रही बात जो अब यह अक्षद है आपके पास दो तरह से आपने अक्षद को अपने डिवाइड कर लिया और यह अक्षद ही अब आपके सभी कामों में काम आएंगे अब अक्षद तो आपके देखिए जब भी आप दिपावली तो दो बार मनाई जाएगी एक तो हो गई बा पाती है तो अब आपके पास दो बार मौका आ गया है कि दिपावली के समय भी की जाए और 22 तारीक को भी की जाए 22 जनवरी को भी तो यह जो आपकी अक्षत वाली डिबिया है यह भी चाहे तो आप अपनी उस धन पोटली में डाल कर अपने घर के रुपया पैसा रखने के स् स्थापित करिए अगर मालो एक ही पैकेट मिला है कि पाउच मिला तो इनको थोड़ा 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 करके डिवाइड कर लीजिए और डिबिया में डाल डालके आप रख लिए अब वो लोग भी हैं जो कहते हैं कि डिबिया नहीं हमारे पास चांदी की हम क्या करें दे पैसा खर्चना पड़ जाता है कुछ शुद्ध चीजों के लिए तो खर्च लीजिए चांदी की डिबिया ले लीजिए उसमें आप अक्षत रखी रख लीजिए फिर भी अगर लगता है कि कंडिशन नहीं है अभी नहीं है बाद में हो जाएगी या बाद में लेंगे तो इनको आप अच्छी तरह से फोल्ड करके इसमें डालके और इनको बंद करके आप रख सकते हो मान लो इस तरह से अक्षत आ गया और यह इस तरह से आपने डिबिया को बंद भी कर लिए आप देखिए एर टाइट हो गया ना हावा लगेगी ना कुछ होगा ना खराब होग जीवन भर रखा रहेगा यह अक्षत तो जीवन भरर समालने वाले हैं तो इस तरह से इनक्षत को इस तरह से रिगारнул 一向 से आप इजड़ दीज़िए कि आप जितना अप सामर्थ नशार कर लेंगे उतना ही आप के लिए वही चीज़ वर्दान के रूप में साबित होगी वरना दिन्या भर में बहुत से जंजट हैं, बहुत खर्चे हैं, सभी में तो आप करते रहते हो, कभी-कभी तो अपने धर्म करम के नाम पर खर्चा करो, मेहगा मोबाइल लेना है, मेहगे कपड़े लेने हैं, कुछ भी लेना, उन सब पर तो हर को इनसान कर देता है, लड़ जगड़ कर देता है, चलिए दोस्तों, बाकि आपके घंड में प्रभु श्री राम और मालक्षमी हमेशा विराजमान रहें, मैं यही कामना करता हूं, जै श्री राम